दोस्तों स्वागत है एक नए वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि आपके पास Oppo Reno 7 है, 7 Pro है, 6 है, 6 Pro है या फिर कोई भी फ़ोन हो Oppo का हो, तो आप किस तरह से बैटरी की पूरी full setting कर सकते हैं या बैटरी की सेविंग कर सकते हैं, draining से बचा सकते हैं। ओके, देखो सिंपल चीज़ आप जानते होंगे बैटरी के लिए, जो ऐसे स्क्रॉल कर लेते होगे और स्क्रॉल करने के बाद आपको यहाँ पे पावर सेविंग मोड का एक ऑप्शन मिल जाता है। डायरेक्टली ऐसे क्लिक कर देते हो। इससे क्या होता है कि बैकग्राउंड में जो एप्लीकेशन वगैरह होते हैं जो बैटरी का कंजप्शन करते हैं वो सारे बंद हो जाते हैं और जिस चीज़ का इस्तेमाल कर रहे होते हो वही उसी चीज़ में आपका बैटरी सिर्फ लगता है, सिंपल भाषा में। लेकिन इससे आपकी बैटरी की प्रॉपर सेटिंग नहीं हो जाती या फिर सेविंग नहीं हो जाती। कुछ चीज़ें और होती हैं जो आपको जानना बेहद ज़रूरी है। यहाँ पे सेटिंग पे चला गया मैं और सेटिंग पे जाने के बाद हम बैटरी में जाएंगे। तो पहले बैटरी की कुछ सेटिंग बता दूं, इसके बाद कुछ टिप्स बताऊंगा आपको। यहाँ पे सबसे पहले बैटरी जब आप ओपन करते हो तो अल्ट्रा सेविंग और पावर सेविंग के अलावा यहाँ पे ऊपर में आपको बैटरी ऑप्टिमाइजेशन के लिए कुछ ऑप्शन दिया जाता है आपके मोबाइल के अकॉर्डिंग। तो कभी भी अगर ऐसा आता है जैसे कि यहाँ पे, अ, ऑटो ब्राइटनेस ऑन करने के लिए बोला जा रहा है या फिर change auto screen off time to thirty second, क्योंकि स्क्रीन टाइम आउट जब इंक्रीज कर देते हो बैटरी का कंजप्शन होता है। फाइव जी नेटवर्क ऑफ करने के लिए बोला जा रहा है या फिर डार्क मोड में इनेबल करने के लिए बोला जा रहा है। तो इतना तो आपको समझ में आ गया होगा कि डार्क मोड में अगर मोबाइल को आप ऑपरेट करते हो तो आपकी बैटरी की सेविंग हो जाती है। तो डार्क मोड वाली वीडियो आप अलग से देख लीजिएगा, लेकिन आपको तो लाइट मोड में ही चलाना है। अगर डार्क मोड में चलाना है तो ऑप्टिमाइज करोगे ये डार्क मोड में हो जाएगा। रही बात फाइव जी की, फाइव जी आप बंद करोगे नहीं। और यहाँ पे स्क्रीन टाइम आउट को आप थोड़ा सा छोटा कर सकते हो। तो जो भी चीज़ यूजेबल लगती है जिससे आपका काम चल जाएगा उसको आप करके यहाँ पर रिकमेंडेशन कर लेना। अब यहाँ पे बैटरी आपकी जितनी बाकी होती है उतना परसेंटेज दिखाता है। और यहाँ पे ये भी बताया जाता है कि आपका जो बैटरी होगा वो पाँच घंटे अट्ठाईस मिनट तक चल जाएगा। अब ये इस चीज़ पे बताया जाता है, यानी कि इसका आकलन इन्होंने ऐसे किया है कि जिस तरह से आपने पिछला यूज किया है। अब यहाँ पे लगातार अगर मूवी और गेम देखोगे तो पाँच घंटा नहीं चलेगा, एक, एक या डेढ़ घंटे में ख़त्म हो जाएगा। ठीक है। अब यहाँ पे ये, ये देख लो कि जो बैटरी आपने फुल चार्ज किया था तो एक घं-, एक दिन तेईस घंटे बीस मिनट तक चल चुका है। ओके, जिसमें से आपने यूज किया है चार घंटे उनतीस मिनट, यानी कि मोबाइल इतने देर पहले चार्ज हुआ था और उतने देर से चल रहा है, जिसमें आपने चार घंटे उनतीस मिनट डिस्प्ले ऑन करके कोई काम किया या मूवी देखा या फिल्म देखा, कुछ भी। अब यहाँ पे पावर सेविंग मोड आ जाता है, पावर सेविंग की बाद में बात करूँगा। सुपर पावर सेविंग मोड इसकी भी बाद में बात करूँगा। यहाँ पे आपको नीचे में कुछ ग्राफ मिलता है, ग्राफ में आप देख सकते हो कि ये आपका ग्राफ है, किस हिसाब से बैटरी का कंजप्शन आपका हुआ है लास्ट ट्वेंटी फोर आवर्स में। यहाँ पे एक एडवांस सेटिंग होता है, एडवांस सेटिंग में एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि बहुत सारे लोग हाई परफॉर्मेंस मोड को एनेबल कर देते हैं। हाई परफॉर्मेंस में से बैटरी का कंजप्शन बहुत ज़्यादा होता है और ये तब करना होता है जब आप गेमिंग वगैरह खेल रहे होते हो, गेम वेम चला रहे होते हो, वरना हाई परफॉर्मेंस मोड अगर इनेबल है तो इसको आपको डिजेबल कर देना है। Optimise battery use, optimise battery use में आप देख सकते हो don't optimise, always ask, ये कुछ तीन ऑप्शन होते हैं यहाँ पे कुछ, जैसे कि आप देख सकते हो ऑलवेज आस्क, don't optimise और ऑटो ऑप्टिमाइज। तो कभी भी आपको यहाँ पे ऑटो ऑप्टिमाइज पे क्लिक कर देना है। जिस एप्लीकेशन से ज़्यादा लेना देना नहीं है, आपको लगता है कि बेकार में ही यहाँ पे बैटरी का कंजप्शन ज़्यादा हो रहा है या अपनी मर्जी से बैटरी यूज कर रहे हैं, तो आप ना यहाँ पे ऑटो ऑप्टिमाइज कर सकते हो, ठीक है। और यहाँ पे अगर आप ऑलवेज आस्क कर दोगे तो जब उसको बैटरी की ज़रूरत पड़ती है तो आपके पास एक नोटिफिकेशन भेजा जाता है। और डोंट ऑप्टिमाइज करने का मतलब पता है क्या होता है? डोंट ऑप्टिमाइज का मतलब ये होता है कि भाई वो बैटरी से फिर नहाएगा, बैटरी भर भर के खर्च करेगा, आप उसको रोक नहीं रहे हो। तो यहाँ पे ऑटो ऑप्टिमाइज आप लगा दो और कोशिश करो कि सब पे आप ऑटो ऑप्टिमाइज लगा दो, ठीक है। अब यहाँ पे आपको स्लीप स्टैंड बाई ऑप्टिमाइजेशन मिल जाता है। अब स्लीप ऑप्टिमाइजेशन से होते क्या है कि आपकी बैटरी की हेल्थ भी सही हो जाती है और आपका जो पावर कंजप्शन होता है ये कम हो जाता है। जैसे कि मोबाइल क्या करता है, रीड करता है कि किस तरह से आप मोबाइल को यूज करते हो, कब आप इस्तेमाल करते हो, कब नहीं करते हो, तो मोबाइल स्टैंड बाई मोड में चला जाता है उसके अकॉर्डिंग। सिंपल सी चीज़ है। तो इसको आपको ऑन रखना है, बैटरी बचाना चाहते हो, इससे आपके डिवाइस पर कोई भी असर नहीं पड़ेगा। Optimise night charging, night charging यही चीज़ जो मैं बोल रहा था उसका दूसरा पक्ष है, यानी कि अगर नाइट चार्जिंग को ऑप्टिमाइज कर देते हो तो बैटरी की हेल्थ आपकी ज़्यादा सही हो जाती है और बैटरी की हेल्थ सही होने से आपकी बैटरी ज़्यादा देर तक चलती है, ओके। और यहाँ पे ओवर चार्जिंग से भी ये चीज़ प्रोटेक्ट करता है, ओके। अब यहाँ पे शो बैटरी परसेंटेज, तो इससे ज़्यादा बैटरी लगता नहीं है तो आप इसको शो कर सकते हो। अब यहाँ पे दो तीन चीज़ें और इनको बताऊँ, इससे पहले आपको बता दूँ कि आपको screen time out, screen time out को आपको कम से कम रखना है, ओके। अगर कोशिश करो कि हो सके तो आप यहाँ पे स्क्रीन टाइम आउट पहले आपको दिखा दूँ मैं, screen time out, screen time out को आपको कम से कम रखना है। इसके बाद आपको यहाँ पे ऑटो ब्राइटनेस अगर रख सकते हो तो सही बात है, या फिर आप डार्क मोड में मोबाइल को चलाओ, वाइट पिक्सल ज़्यादा यहाँ पे बैटरी का कंजप्शन करते हैं। तीसरा चीज़, तीसरा चीज़ यह है कि आप नोटिफिकेशन वगैरह में, आ, उसकी आप वीडियो अलग से देख लीजिएगा, वीडियो लंबी हो जाएगी। नोटिफिकेशन वगैरह में आप क्या करते हो कि आप ऐसा कुछ सेट कर देते हो कि जैसे ही नोटिफिकेशन आता है आपका स्क्रीन डिस्प्ले जल जाता है। तो बस इतना समझना है आपको कि डिस्प्ले जितना ज़्यादा आपका ब्राइट रहेगा, यानी कि डिस्प्ले आपका स्क्रीन ऑन रहेगा, बैटरी का कंजप्शन उतना ही ज़्यादा होगा। इसके बाद एक और चीज़ आपको कर लेना है, वाईफाई वगैरह जो नेटवर्क वगैरह होते हैं, तो नेटवर्क वगैरह से भी बैटरी का कंजप्शन बहुत ज़्यादा होता है। जैसे कि वाईफाई में मैं आ चुका हूँ, तो वाईफाई में आप यहाँ पे थ्री डॉट पे जाते हो ना, सेटिंग वगैरह पे जाते हो, अब वाईफाई में आपको यहाँ पे स्कैनिंग ऑलवेज अवेलेबल का एक ऑप्शन होता है, तो ये सब चीज़ों को ना आपको बंद करके रखना होता है। इसी तरह से आपको बहुत सारी चीज़ें होती है जो बैकग्राउंड में प्रोसेस होती रहती है, तो उन सबको आपको रिमूव कर देना है और उसके लिए आप मेरी प्रीवियस सेटिंग्स वाली वीडियो को देख लीजिएगा। इसके बाद नेक्स्ट चीज़ आपको करना है, ऐसे एप्लीकेशन में चले जाना है और एप्लीकेशन में जाने के बाद यहाँ पे ऑटो लॉन्च एप्लीकेशन होते हैं, इन सबको डिजेबल कर देना है। अगर सेविंग मोड में आप चला रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं है, वरना यहाँ पे ये सारे बैटरी का कंजप्शन करते हैं बैकग्राउंड में और साथ में मोबाइल पर भी लोड डालते हैं ऑटोमेटिक। जैसे ही मोबाइल स्टार्ट करते हो ये सारे स्टार्ट हो जाते हैं, तो इनको भी आपको बंद कर देना है। और यहाँ पे फाइनली मैं बैटरी पे एक बार वापस से जाऊँगा और वापस से जाने के बाद यहाँ पे पावर सेविंग मोड का एक ऑप्शन होता है। पावर सेविंग मोड अगर इनेबल कर देते हो तो आपका बैटरी ज़्यादा देर तक चलता है, बैकग्राउंड में जो प्रोसेस हो रहा होता है वो रुक जाता है। यही कारण है कि पावर सेविंग मोड में आपका फ़ोन होता है तो आप स्क्रीन कास्ट नहीं कर पाते हो या फिर आपका सॉफ्टवेयर वगैरह अपडेट नहीं हो पाता है, ओके।
और यहाँ पे, अ, ऑटोमेटिकली टर्न ऑफ का एक ऑप्शन होता है कि अगर आपका बैटरी चार्ज होकर 90% तक पहुँच जाता है तो ऑटोमेटिकली ये ऑफ हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको एक और ऑप्शन मिलता है जिसमें आप मिनिमम बैटरी सेट कर सकते हो, यानी कि 27% जब बैटरी बचेगा तो आपका पावर सेविंग मोड इनेबल हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे डिफ़ॉल्ट ऑप्टिमाइजेशन का ऑप्शन होता है, इन सबको आपको चेक मार्क करके रखना है। और यहाँ पे इसके बाद एक होता है सुपर पावर सेविंग मोड, जिसको अल्ट्रा सेविंग पावर मोड बोलते हैं। अगर आप इसको इनेबल कर देते हो ना तो भाई बैटरी आपकी काफ़ी देर तक चलती है, यानी कि 1-2% बैटरी रह गया है और काफ़ी इमरजेंसी है, जिससे सिर्फ कॉल कर पाते हो और मैसेज कर पाते हो, बाकी सारे सर्विसेज डिजेबल हो जाते हैं, तो बैटरी आपकी काफ़ी देर तक चलती है। यानी कि यार देख लो यहाँ पे बैटरी 8 घंटे हो गई, यानी कि 4 से 5 घंटा बैटरी आपका एक्सटेंड हो जाता है। तो इमरजेंसी में आप इसको भी इस्तेमाल कर सकते हो। ओके, बाकी आप यहाँ से एग्जिट कर लो। तो ये थी पूरी बैटरी की फुल सेटिंग। वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।